ओम नमाश्य वाय खरकर महादे देव गुरू ब्रहिस्पती अगर लगन में बैठ जा तो कहते हैं बहुत सारे दोशों को अपने आपी ठीक कर देते और देव गुरू ब्रहिस्पती की जहां भी दुष्टी पड़ती है वो बहुत सारी समस्चां को सॉल्फ कर देते हैं आशिरवाद देते हैं अब मैं इसी चीज़ पर ही वीडियो बना रही हूँ कि आकर देव गुरू ब्रहिस्पती लगन में बैठ के क्या करते हैं वो ऐसी क्या इनर्जी दे देते हैं जो कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्फ करने वाले बन जाते हैं देव गुरू किन चीजों से जुड़ेवें परोबकार से संसकारों से लोगों की भलाई खुशियां पैसा इन चीजों से जुड़ेवें अगर लगन में किसी की भी घुर्ली में देव गुरू ब्रेसपती बैठ जाएंगे तो इसका मतलब व्यक्ति लोगों की भलाई करने वाला होगा अच्छा ही करने वाला होगा वो खुश रहेगा हमेशा आशावादी रहेगा लोगों के बारे में अच्छा सोचेगा उसके मन में जो को विचार जलन पुड़न नहीं होगी और लोगों के बारे में अपने आपको गुरू वाली position में रखेगा संतान मान के हरें के लिए कुछ कर देगा नहीं इसे के लिए कुछ कर देगा जो व्यक्तिय ऐसा होगा क्या उसके जीवन में कोई समझ से आ सकती है या कभी भी नहीं आ सकती विपरीत परिस्तितियों को भी ठीक कर लेगा इसलिए देव-ग्रू का एफेकित इतना ज़ाधा अच्छा होता है और हर एक को शुपता देता जाएगा जो शुब वैक्तिक होता है जो परोकारिक होता है जो सेवा आला होता है वो बहुत सारे लोगों की भलाई करता वचलता और आसपाल भी शुपता फैलाता वचलता है यही हमार को जो देव गुरु ब्रैसपती का कुण है हमारी कुली को ठीक करता है और इसलिए देव गुरु ब्रैसपती कुली के सबसे शुब ग्रैक है तो हमें समझना चीए कि हमारे जीवर में शुबता कहां से आ सकती है लोगों की भलाई करके परोकार करके सचाई से और लोगों के बारे में अच्छा सोच के दूसरों के बारे में भी करुणा रखके दूसरों के बारे में भी प्रेम रखके अगर आग ये भावनाय अपने अ अगर हमारी पुल्ली में इसमें कोई प्रॉबलम आ रही है तो हमें अपनी इनेर्जी को डेबलब करना पड़ेगा हमें अपने अंदर से सेल्फिशने सटानी पड़ेगी भलाई वाली भावना रखनी पड़ेगी लोगों के बारे पे अच्छा सोचना शुरू करना पड़ेगा और हमें लगेगा कहीं न कहीं इस चीज का हमारे अंदर लाक है हम पहले अपना देखने हैं फिर हम किसी और का सोच रहे हैं जब हम उसरों का सोचेंगे तो हमारा काम कैसे बनेगा क्योंकि काम हमारा हमारे काम यह उसके काम नहीं बनाते काम इस दुनिया में सब कुछ उड़ जाओं का ही कोता है जब हम कुछ अच्छा करेंगे तो अच्छी उड़ जा हमारे कामों से पैदा होगी और उस व्यक्ति के अंद अच्छा सोचें अच्छा करें तो ही हमारी चीजें सोधरेंगी देव गुरु भ्रहस्पती इसी विए शुपक हैं सचाई से जुड़े वें जब हम अपने अंदर के इन गुरुओं को स्ट्राउं कर लेंगे मजबूत कर लेंगे तो हम अपने देव गुरु को भी मजबूत कर लेंगे तो जब हम किसी ग्रह की बात करते हैं तो उसकी पावर उसकी किस एनरजी में वह हमें समझना पड़ता है और अगर हमें वह भीक लग रही है अपने अंदर तो हमें ठीक करना पर आपने पुंडली में देव गुरूप रहस्पती को देखेंगे उसकी पॉजिशन भी देखेंगे और समझेंगे कहीं आप भी कहीं चीजों में सेल्फिश तो नहीं हो जाते तब आपको कहीं अर्चन या प्रॉब्लम्स आरी हैं गराई से समझें जोतिश को ताकि आप अ हरगर महादेव ओम नमाश्रिवाण